क्वेश्चन है, बबूल के वृक्ष किस प्रकार के वन में मिलते हैं? तो ये मरुस्थलीय वन में मिलते हैं। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान राज्य की नवीनतम वन नीति प्रचलन में आई तो सन 2010 में प्रचलन में आई थी। नेक्स्ट नंबर, खेर वृक्ष के कौन से भाग से कत्था प्राप्त किया जाता है? तो ये मध्यवर्ती लकड़ी के भाग से प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट नंबर, जिला जिसमें न्यूनतम वन क्षेत्र है वह है, तो चूरू जिला है जिसमें न्यूनतम वन क्षेत्र है। नेक्स्ट नंबर, वह जिला युग में जहां सागवान के वन पाए जाते हैं तो उदयपुर और डूंगरपुर में पाए जाते हैं सागवान के वन। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान के कौन से जिले में वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो उदयपुर जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र है। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान के कौन से भाग में बांस वन पाए जाते हैं? तो दक्षिणी क्षेत्र के अंदर पाए जाते हैं बांस वन। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान का वह जिला जहां उष्ण कटिबंधीय शुष्क कटीले वन पाए जाते हैं तो जैसलमेर जिले के अंदर पाए जाते हैं उष्ण कटिबंधीय शुष्क कटीले वन। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया था? तो फरवरी 2010 में किया गया था पहली वन नीति का अनुमोदन। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान में उष्ण कटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये अलवर जिले में पाए जाते हैं। नेक्स्ट नंबर, बांस मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? तो ये उदयपुर जिले में पाया जाता है बांस मुख्यतः है। नेक्स्ट नंबर, राजस्थान में वैधानिक स्तर पर कितने वन मंडल है? तो 12 वन मंडल है। नेक्स्ट नंबर, ओलोवरी किसकी उपजाति है? तो ये बूर की उपजाति है ओलोवरी। नेक्स्ट हमारा निम्नांकित में से वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान में कौन से ज़िले में द्वितीय सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो अलवर ज़िले में है द्वितीय सर्वाधिक वन क्षेत्र और पहले स्थान पर उदयपुर जिला है। नेक्स्ट हमारा वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार निम्नलिखित जिलों में से कौन से ज़िले में राजस्थान में सर्वाधिक झाड़ी क्षेत्र पाया जाता है? तो पाली ज़िले में पाया जाता है। नेक्स्ट हमारा निम्नांकित में से कौन सा पेड़ गोंद का अच्छा स्रोत है? तो जो सालर का पेड़ है, वह गोंद का अच्छा स्रोत है। नेक्स्ट हमारा अरावली पहाड़ियों में सालर वृक्ष कितनी ऊंचाई पर मिलते हैं? तो 450 मीटर से अधिक ऊंचाई पर मिलते हैं। नेक्स्ट हमारा कमरों को खुशबूदार एवं ठंडा करने के लिए किस घास का उपयोग किया जाता है? तो खस घास का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा केर व थोर का पसंदीदा प्राकृतिक निवास है? तो जो रेतीले मैदान है, वह है केर और थोर का पसंदीदा प्राकृतिक निवास है। नेक्स्ट हमारा भारतीय वन नीति के अनुसार अरावली पहाड़ियों में कितने प्रतिशत वन आच्छादित होनी चाहिए? तो पैंसठ परसेंट वन आच्छादित होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा राजस्थान में सदाबहार वन पाए जाते हैं तो माउंट आबू के अंदर पाए जाते हैं सदाबहार वन। नेक्स्ट हमारा जैव विविधता के लिए ढांड देवी वन क्षेत्र राज्य के किस ज़िले में स्थित है? तो ये कोटा ज़िले में स्थित है।